Welcome students in your science lecture. आज हम लोग chapter number eight cloth we wear read करेंगे और उसको मैं एक्सप्लेन करूँगी। So open your book at page number 81, chapter number 8, cloth we wear. What is cloth? General term में अगर आपको बोलेंगे कि व्हाट इज क्लोथ तो आप लोग बोलोगे कपड़े, बट व्हाट इज इट, है क्या ये? Cloth is material that we use to cover our body. हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए या हमारी बॉडी को कवर करने के लिए जो हम लोग मटेरियल वियर करते हैं दैट इज़ कॉल्ड क्लोथ्स। उन्हें हम लोग कपड़े बोलते हैं। What cloth do for us? कपड़े हमें क्या हेल्प करते हैं? हमें बचाते हैं। किससे बचाना है कपड़ों को हमें? हमें कपड़े बचाएंगे डस्ट से, हीट जो सन से आती है, कोल्ड जो हमें विंटर सीजन में हम लोग फील करते हैं, rain. Okay, so students, what is cloth? Cloth protect us from dust, heat, cold and rain. Clear? The cloth we wear, हम लोग अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। हम लोग अपने आसपास के क्लाइमेटिक कंडीशन या वेदर कंडीशन के अकॉर्डिंग के कपड़े पहनते हैं। हम लोग ट्रेडिशनल आउटफिट्स भी पहनते हैं। जब आप कोई फेस्टिव सीज़न होता है, जब आप कोई ओकेज़न होता है लाइक मैरिज है, या हम लोग कोई अभी ओकेज़न निकला था दिवाली, फेस्टिवल निकला था दिवाली, अभी आज शादियाँ चल रही हैं, मैरिज का सीज़न है, so we wear cloth according to it. But generally we wear cloth that is more comfortable to us. आमतौर पे हम कपड़े पहनना पसंद करते हैं जो हमारी बॉडी को सूट करें, हम लोग उसमें कंफर्टेबल फील करें और हमें अच्छे लगें। First of all, why do we wear cloth? Chapter की स्टार्टिंग करते हैं तो हम ये पढ़ेंगे कि हम कपड़े क्यों पहन रहे हैं। प्रोटेक्ट अस फ्रॉम डस्ट, सबसे फर्स्ट पॉइंट है cloth protect us from dust, मिट्टी से बचाता है। Protect us from scorching heat of the sun. During summer season, गर्मियों में क्या होता है, बहुत तेज़ धूप होती है, चिलचिला रही है धूप। अब हमें, हम लोग क्या करेंगे, हमारी स्किन अगर हम ओपन सन में रखें तो क्या होगा, ओपनली वो बर्न हो जाएगी। तो what we do, we cover our body properly. हम लोग समर कोट पहनेंगे, अपनी बॉडी को कवर करेंगे, फेस पे आपने देखा होगा स्टॉल बांध लेते हैं कई, क्यों? ताकि क्योंकि हमारी बॉडी जो है वो स्किन सनबर्न नहीं हो। During winter we wear thick and warm cloth. सर्दियों में हम लोग मोटा कपड़ा पहनेंगे, वार्म क्लोथ पहनेंगे, ताकि हमारी बॉडी की हीट जो है वो स्केप नहीं हो और हम लोग ठंड से बचे रहें। Then during rainy season when we go out in a rain, We wear rain coat and rain coat is made up of, generally it is made up of nylon, जो एक वाटर प्रूफ मटीरियल है, पानी को एब्जॉर्ब नहीं करता है, तो ऐसे मटीरियल से बनता है rain coat and rain coat protect us from rain. Then at night long sleeve cloth protect us from mosquito bite. रात के समय हम लोग लंबे बाहों के कपड़े पहन के सोते हैं। वाई? ऐसा इसलिए होता है ताकि हमें मॉस्किटो नहीं काटें and keep and protect us from insect bite, और हमें इंसेक्ट्स के बाइट से कोई भी हार्म नहीं हो, हमें बचाते हैं कपड़े। Okay, so the cloth we wear, अब हम जिस भी तरह के क्लोथ पहनते हैं उनके बारे में एक बार स्टडी करते हैं। We wear cloth according to the different type of season. सबसे पहले तो हम लोग अगर जनरल टर्म में बात करें, नॉर्मल लाइफ को देखें तो नॉर्मल लाइफ में हम लोग क्लोथ को चॉइस करेंगे तो कैसे करेंगे? सीज़न के अकॉर्डिंग करेंगे। विंटर सीज़न ये, समर सीज़न ये, रेनी सीज़न, इस तरह का क्लोथ पहनेंगे हम। So in hot summer season we sweat a lot. गर्मियों में क्या होता है, सबको पसीना आता है, बहुत पसीना आता है। So we like to wear cloth that are light colour. ऐसे कपड़े पहनना पसंद करते हैं जो लाइट कलर के हों, कॉटन हो। कॉटन क्लोथ क्या करेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे sweat and allow air to pass through it, और हमारी जो पसीना है उसको एब्जॉर्ब करेंगे और अलाउ करेंगे एयर को बॉडी से पास होने के लिए, और हमें जनरली गर्मी नहीं लगेगी। लाइट कलर क्लोथ पहनते हैं हम, okay, and such cloth do not absorb much heat and keep our body cool, क्योंकि जो लाइट कलर क्लोथ हैं वो हीट को, सन की हीट को जल्दी से एब्जॉर्ब नहीं करते, बहुत तेज़ी से एब्जॉर्ब नहीं, मतलब बहुत इंटेंसली एब्जॉर्ब नहीं करते और हम लोग कंफर्टेबल फील करते हैं। Loose fitting cloth let the air in, ढीले ढाले कपड़े पहनते हैं जिससे एयर जो है वो हमारी बॉडी में आती रहे और हमें कूल फीलिंग मिलती रहे, हमारा बॉडी टेम्परेचर जो है नॉर्मल कंडीशन पे रहे। Then it is cold in winter season. अगर ठंडा मौसम है, अब क्या हो रहा है, we need cloth that keep our body warm. हम लोगों को ऐसे कपड़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो हमें हमारी बॉडी को वार्म रखें। So we prefer woollen cloth, fur, leather और फेलानेल। फेलानेल जो होता है ये भी एक वुलन, सॉफ्ट वुलन होता है, जनरली ब्लैंकेट्स बनते हैं इसके फेलानेल के, जैकेट्स भी बनती हैं इनसे। They keep the body warm, ये हमें गर्म रखते हैं। डार्क कलर एब्जॉर्ब हीट, क्योंकि डार्क कलर जो है वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है, इसलिए डार्क कलर के क्लोथ हम लोग विंटर सीजन में प्रेफर करते हैं। Black, dark red winter season में पहने जाते हैं ये।
Then come with special cloth. Special mean what? Special का मतलब क्या? Special mean people who work in different profession recognized by their special cloth. हम ये कह सकते हैं कि आसपास हम किसी को भी देख के बताते हैं अरे ये तो डॉक्टर जा रहे हैं, ये लॉयर हैं, ये पुलिसमैन है, ये सोल्जर है। ये ऐसा कैसे होता है? ऐसा इसलिए होता है स्टूडेंट्स ताकि हम लोग स्पेशल, उस पर्सन को स्पेसिफाइड क्लोथ के थ्रू रिकॉग्नाइज कर सकें। ऐसा पर्सन अगर नॉर्मल कॉमन पर्सन हॉस्पिटल में सब लोग चल रहे हैं और कोई इमरजेंसी केस है तो वेयर डू वी कॉल? किसी को भी ऐसा नहीं बुला लेंगे हाँ भाई इनका ट्रीटमेंट करो। So we recognise a person who is wearing white white coat. हम क्या करते हैं, जिन्होंने वाइट कोट पहना होता है हमें वहाँ जाते हैं एंटर होते पता लग जाता है हाँ ही इज़ अ डॉक्टर, इन्हें कॉल करना है और हमें पेशेंट को दिखाना है, तो वी कॉल हिम। नर्स को कॉल कर लेंगे, इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं हम। इसलिए इनके इन ऐसे प्रोफेशंस में स्पेशल क्लोथ प्रोवाइड किए गए हैं, स्पेशल यूनिफॉर्म प्रोवाइड की गई हैं, that give recognition plus pride. गर्व भी महसूस होता है। When you wear your school uniform, जब आप अपने स्कूल की यूनिफॉर्म पहनते हो तब आप इजीली रिकॉग्नाइज कर ले जाते हो, देखो M B International School के स्टूडेंट्स जा रहे हैं, सेंट पॉल्स के जा रहे हैं, ऐसे अलग-अलग स्कूल्स के रिकॉग्नाइजेशन होती है। तो वैसे ही प्रोफेशन वाइज भी रिकॉग्नाइजेशन दिया गया और इनके लिए स्पेशल क्लोथ कह सकते हैं या हम ये इनकी यूनिफॉर्म भी कह सकते हैं। क्लियर स्टूडेंट? फैक्ट्री वर्कर जो हैं, स्पोर्ट प्लेयर्स जो हैं, वो भी स्पेशल क्लोथ पहनते हैं। इस पे, आपने देखा होगा फैक्ट्री वर्कर्स जो हैं उनको भी उनकी फैक्ट्री के अकॉर्डिंग यूनिफॉर्म दी गई है। ये इस फैक्ट्री में वर्क करता है, ये सीमेंट फैक्ट्री में, सीमेंट फैक्ट्री में है, ये इस फील्ड में है। ओके, देन स्पोर्ट प्लेयर्स के लिए भी देखा है आपने, तो अलग-अलग हम लोग इजीली रिकॉग्नाइज कर लेते हैं यूनिफॉर्म के through. Then people living in different part of a country wear their different cloth and they are known as their traditional clothing. अलग-अलग एरिया में अगर हम देखें तो अलग-अलग पार्ट पे लोग जो हैं वो अपने क्लोथ सेलेक्ट कर रहे हैं, उनके क्लोथ होते हैं। They are called traditional cloth. For example, the traditional dress worn by women living in Srinagar is called pheran. जो श्रीनगर में रहती हैं विमेन, वो जो ड्रेस जो उनकी जो ड्रेस है वो उसका नेम है pheran. Then traditional dress worn by women living Assam. Assam में रहने वाली जो वुमेन है वो पहनती है mekhela, mekhela chador. So in each state there is a diverse style of clothing pattern. अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग क्लोथिंग पैटर्न है। Rajasthan is well known for Sanganeri block. Gujarat is famous for mirror work. Punjab is famous for Phulkari work. So there are different state. Each state has its traditional pattern or their traditional style of clothing. Material for clothing.
कपड़े बनाने के लिए, क्लोथ बनाने के लिए जो मटेरियल यूज़ होता है स्टूडेंट्स, जनरली उसको फाइबर नेम से बोला जाता है। ये फाइबर क्लोथ में को, क्लोथ को बनाने में हेल्प करता है। फाइबर्स को इंटरलॉक करके, इंटरलॉक कर कर क्लोथ बनाए जाते हैं। See, material that is use to make cloth are called fibres. वो मटेरियल जिससे क्लोथ बनते हैं वो कहलाते हैं fibre. Fibres are thin threads, पतले पतले थ्रेड्स होते हैं फाइबर। इन थ्रेड को इंटरलॉक कर कर क्लोथ बनाए जाते हैं, कपड़े बुने जाते हैं। अगर आप अपने नॉर्मल हैंकी आपके आसपास होगा, आप उसको उठा के देखो, जब आप देखोगे तो उसमें क्रिस क्रॉस लाइंस देखेंगे आपको। जैसे मैथ्स में मैथमेटिक्स की जो आपकी बुक कॉपी होती है, नोटबुक होती है, उनमें इस तरह के ब्लॉक्स होते हैं। ऐसे हमारे क्लोथ को भी ऑब्जर्व अगर हम करें तो हम देखेंगे छोटे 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 ब्लॉक्स दिखेंगे। What is it? Interlocking of, और you can say crossing of fibres. Fibre को क्रॉस करके बनाया गया है, क्लोथ बनता है ऐसे। Cloth made up of two types of fibre, दो तरह से बनाए जाते, दो तरह के फाइबर्स होते हैं। एक होते हैं नेचुरल फाइबर्स और एक होते हैं मैनमेड फाइबर्स। नेचुरल फाइबर्स ऐसे फाइबर जो नेचर से मिलते हैं, जो नेचर देता है। Example cotton, linen, flax and jute. Wool is obtained, uh, these are the example, uh, natural fibers are of two type. Natural fibers भी टू टाइप्स के होते हैं। एक होते हैं प्लांट से मिलने वाले और एक होते हैं हमें एनिमल से मिलने वाले। तो प्लांट फाइबर्स जो हैं वो हैं कॉटन, जूट, ओके। एनिमल से जो मिल रहा है वो है हमारे पास वूल, और क्या मिलता है student? Silk, very common. Silk is extract from silk worm, then it is use to make silk cloth. Silk जो है वो सिल्क वॉर्म से मिलता है, सिल्क वॉर्म, सिल्क देने वाला एक कीड़ा होता है सिल्क वॉर्म, इससे सिल्क मिलता है। वूल मिलती है शीप से, शीप देती है। कॉटन के लिए प्लांट होता है, जूट के लिए भी प्लांट होता है। सिंथेटिक और मैनमेड फाइबर, then man made fibre को हम लोग सिंथेटिक फाइबर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? नेक्स्ट वर्ड है मैनमेड का synthetic fibres. Lycra, nylon, rayon, polyester, they are synthetic fibre. ये सिंथेटिक फाइबर्स हैं। Evolution of clothing. Do you think people now wear same kind of dresses as mankind used to wear about a hundred year ago?
हज़ारों साल पहले जिस तरह के कपड़े पहने जाते थे, क्या आज भी हम उसी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं? नो, बिल्कुल नहीं। चेंजेस हुए हैं क्लोथ पैटर्न में, क्लोथ स्टाइल्स में, हर एक चीज़ में हम लोग देखें तो चेंजेस हैं। So cloth that we wear change over time and this is called fashion. It reflect the sense of style and interest of that age and people. Age किसी भी जनरल कैटेगरी में अगर हम देखें तो एज के अकॉर्डिंग, लिविंग स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग क्लोथ प्रेफर किए जाते हैं, क्लोथ पहने जाते हैं। केयरिंग फॉर क्लोथ, कपड़े खरीद लेना, पहन लेना इज़ नॉट इनफ, इतना ही नहीं होता, हमें उसकी प्रॉपर केयरिंग भी करनी होती है। तो क्या केयरिंग करनी है, let us look. Cloth must be washed regularly, daily अच्छे से वॉश होने चाहिए क्लोथ। जब भी देखे कि खराब गंदे हो रहे हैं तब वॉश हो जाने चाहिए। Then cloth must be dried in the sun as sunlight kill germs. कपड़ों को धूप में सुखाना चाहिए क्योंकि सनलाइट जो है वो डिसइंफेक्टेंट का काम करती है स्टूडेंट्स, पहले भी मैंने बताया आपको, और डिसइंफेक्टेंट जो है वो जर्म्स को किल कर देता है। Clear? Silk and woollen cloth must be washed with mild detergent. Mild detergent से वॉश करने चाहिए सिल्क और woollen cloth. They can also be clean with petrol, that is called dry cleaning. Silk के क्लोथ जो हैं वो ड्राई क्लीन भी कराए जाते हैं। Woollen and silk cloth must be store properly when not in use. Woollen और सिल्क क्लोथ को अच्छे से रैप करके रखे देती हैं मम्मा, देखा है, और उसमें क्या डाल देते हैं, मॉथ बॉल्स डाल देती हैं, नेफ्थलीन बॉल्स डाल देती हैं, फिनाइल की जो टैबलेट्स होती हैं वो डाल देते हैं, जिससे उसमें जर्म्स नहीं होते, मॉथ नहीं होते। नीम की लीव्स भी डाल देते हैं, ड्राई नीम लीफ, उससे भी जर्म्स जो हैं वो कपड़ों से दूर रहते हैं। They keep the insect away, insects भी दूर रहते हैं। Cloth of a baby or a sick person should be rinsed in an antiseptic solution after washing to kill germs. जो बेबी क्लोथ हैं, जो सिक पर्सन के क्लोथ हैं, उन्हें अलग से एंटीसेप्टिक में वॉश करने चाहिए, डिटॉल में वॉश करना चाहिए, ओके, जिससे जो हैं वो जर्म्स मर जाएं और जर्म्स स्प्रेड नहीं हो। So student, this was about the chapter. You do reading of the chapter and learn glossary from the book. Book में से ग्लॉसरी लर्न करेंगे। I will send you question answers in PDF. Thank you students.